Hello, welcome to my channel All Exams. इस वीडियो में हम 27 FEBRUARY 2024 SSC GD के एग्जाम के फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस इस वीडियो में हम करेंगे। पहला प्रश्न पूछा गया था, हिमाचल प्रदेश का फूलों का उत्सव किसे कहा जाता है? ऑप्शन में दे रखा था फुलाइच उत्सव। फुलाइच फुलाइच उत्सव इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में फूलों का उत्सव है फुलाइच उत्सव। ये सितंबर महीने में मनाया जाता है। इस त्योहार में ग्रामीण ढोल बजाते हैं और लरदा नाम के फूल लेने के लिए पहाड़ों पर जाते थे। ये पॉइंट भी हमें ध्यान में रखना है। किस महीने में मनाते हैं? सितंबर महीने में। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था, अशोक के अभिलेखों की भाषा कौन सी है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अशोक के शिलालेख प्राकृत में प्राकृत में थे और ब्राह्मी लिपि में लिखे गए थे। प्राकृत और ब्राह्मी लिपि ये दोनों ही ऑप्शन में दे रखे थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्राकृत और ब्राह्मी लिपि में ये लिखे गए थे। और सबसे पहले 1837 में किसने पढ़े थे? जेम्स प्रिंसेप ने। ये पॉइंट भी हमें ध्यान में रखना है। इसी के साथ अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अगला प्रश्न पूछा गया था, grand cross of the honour पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? 2023 में नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया गया था। नरेंद्र मोदी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था, किस अधिकार को अनुच्छेद 19 से हटा दिया गया था? अनुच्छेद 19 से संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया था। संपत्ति का अधिकार ऑप्शन में दे रखा था, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा दिया गया था और एक कानूनी अधिकार यानी कि विधिक अधिकार में विधिक अधिकार बना दिया गया था। और कौन से आर्टिकल में आता है अभी ये? 300 ए आर्टिकल में। ये पॉइंट भी हमें ध्यान में रखना है। और वर्तमान में कितने मौलिक अधिकार हैं? तो वर्तमान में मौलिक अधिकार हैं 6। संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया। अगला प्रश्न पूछा गया था, संविधान के अनुच्छेद 126 का संबंध किससे है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट में कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति से संबंधित है अनुच्छेद 126। अनुच्छेद 126 कहता है भारत के मुख्य न्यायमूर्ति का पद अगर रिक्त है या फिर मुख्य न्यायमूर्ति अनुपस्थित के अनुपस्थिति के कारण अपने पद की कर्तव्य पालन करने में असमर्थ हैं तो न्यायालय के नए न्यायाधीशों में से एक न्यायाधीश जिसे राष्ट्रपति इसके लिए नियुक्त करे और पद की कर्तव्य की पालना करेगा। तो सुप्रीम कोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति आर्टिकल 126 में आता है। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न पूछा गया था, भरतनाट्यम की जननी किसे कहा जाता है? भरतनाट्यम की जननी कहा जाता है रुक्मणी देवी अरुंडेल। रुक्मणी देवी अरुंडेल ऑप्शन में था, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रुक्मणी देवी अरुंडेल। भरतनाट्यम एक प्राचीनतम शास्त्रीय नृत्य है और किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तमिलनाडु का ये एक शास्त्रीय नृत्य है। इसी के साथ देखते हैं रुक्मणी देवी अरुंडेल को 1956 में भारत के तीसरे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार यानी कि पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था और 1967 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भी इन्हें मिला था। तो रुक्मणी देवी अरुंडेल इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, उस्ताद जाकिर हुसैन किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? उस्ताद जाकिर हुसैन का संबंध है तबला से। तबला वादक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और हाल ही में जाकिर हुसैन ने तीन ग्रेमी अवार्ड भी जीते हैं, तो ये फैक्ट भी हमें ध्यान में रखना है। और 1981 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था इनको और 2002 में पद्म भूषण से और 2023 में इनको पद्म विभूषण भी मिला था। तो ये सभी पॉइंट भी हमें ध्यान में रखने हैं। इसी के साथ देखते हैं अन्य तबला वादक कौन कौन है। किशन महाराज, किशन महाराज का संबंध भी किससे? तबला से। और पंडित जसराज, पंडित जसराज, लतीफ खान और जाकिर हुसैन, इन सब का संबंध है तबला से। अगला प्रश्न पूछा गया था, तापमान का मात्रक क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा केल्विन। केल्विन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, महिला फीफा वर्ल्ड कप अंडर 17 कहां पर आयोजित किया गया था? भारत ऑप्शन में दे रखा था 2022 में अंडर 17 महिला विश्व कप का आयोजन भारत में किया गया था। भारत इसमें ऑप्शन में दे रखा था, तो भारत इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन कौन से राज्य में? गोवा, मुंबई और भुवनेश्वर में आयोजित करवाए गए थे। अगला प्रश्न पूछा गया था, 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर कितनी थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 74.04%। और पुरुषों की साक्षरता दर कितनी थी? 82.14% और महिलाओं की हो जाएगी 65.46%। तो ये सभी डाटा हमें ध्यान में रखने हैं। अगर पूछा जाए किस राज्य का साक्षरता दर सबसे अधिक है, तो केरल उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और सबसे कम कहाँ पर है? बिहार में। और अगर केंद्र शासित प्रदेश में देखा जाए 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे ज्यादा साक्षरता दर कहाँ पर है? तो लक्षद्वीप में।
और सबसे कम दादर नगर हवेली। अगला प्रश्न पूछा गया था 2023 में पद्मश्री से सम्मानित संबंधित प्रश्न था। प्रश्न शायद ये था कि त्रिपुरा में पहले पद्मश्री प्राप्तकर्ता कौन थे, तो अगर ये पूछा गया तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हिमांशु मोहन चौधरी। इसी के साथ हम देख देते हैं 2023 में कितने पद्मश्री पुरस्कार मिले थे। कुल पुरस्कार मिले थे 106, जिसमें से 91 थे पद्मश्री और 6 थे पद्म विभूषण और 9 पद्म भूषण। तो जो भी इनमें से प्रश्न पूछा गया था वो हमको करेक्ट करना था। अगला प्रश्न पूछा गया था कुड़ियाट्टम नृत्य से संबंधित। कुड़ियाट्टम नृत्य ये केरल से संबंधित है। केरल का एक प्रचलित नृत्य है जो कि भारत की सबसे पुरानी जीवित नाट्य परंपरा में एक है। इसी के साथ देखते हैं केरल के अन्य नृत्य। थय्यम का संबंध भी किससे है? केरल राज्य से। और चेकर कुथु और तिरुवनतिराकली, इनका संबंध भी हो जाएगा केरल राज्य से। तो ये सभी पॉइंट भी हमें ध्यान में रखने हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था हिंदी में जहर उगलना का मुहावरा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपमानजनक बातें कहना। अगला प्रश्न पूछा गया था विलोम शब्द से हाजिर का विलोम शब्द, गैर हाजिर उसका करेक्ट आंसर था। अगला प्रश्न पूछा गया था हिंदी में ही रात्रि में घूमने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा निशाचर। निशाचर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रात में घूमने वाला निशाचर। अगला प्रश्न पूछा गया था कछुआ का तत्सम रूप। कछुआ का तत्सम रूप हो जाएगा कच्छप। ये प्रश्न भी पूछा गया था। एक प्रश्न पूछा गया था आरती का तत्सम रूप। आरती का तत्सम रूप हो जाएगा आरात्रिक। आरात्रिक इसका करेक्ट आंसर था। अगला प्रश्न पूछा गया था खिड़की का पर्यायवाची शब्द से संबंधित। तो खिड़की के पर्यायवाची शब्द होते हैं वातायन, झरोखा, बारी। इनमें से जो भी ऑप्शन में दे रखा था वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था जीके में बेरोजगारी का मुख्य कारण। इनमें से जो भी ऑप्शन में दे रखा था वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो बेरोजगारी के मुख्य कारण हम देख लेते हैं। अधिक जनसंख्या, निम्न कौशल स्तर, धीमी आर्थिक वृद्धि में विकास, पूंजी की कमी, दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली। ऑप्शन में शायद ये दे रखा था धीमी आर्थिक वृद्धि विकास, तो ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बेरोजगारी के मुख्य कारण ये सभी।
अगला प्रश्न पूछा गया था, अपना घर मानना मुहावरा, तो इसका आंसर हो जाएगा संकोच नहीं मानना। अपना घर मानना यानी कि कोई भी संकोच ना होना। एक प्रश्न पूछा गया था, शहरी का विलोम शब्द, शहरी का हो जाएगा ग्रामीण। और दो प्रश्न पूछे गए थे वाक्य शुद्धिकरण से। तो ये था फर्स्ट शिफ्ट आज के पेपर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.